दोस्तों, पिछले वीडियो में, यानी एक वीडियो मैंने बनाया था cancer के ऊपर, A New Approach, उसमें मैंने बताया था कि जो वो लोग जो बड़े सादे सिंपल होते हैं, जो सामाजिक होते हैं, सीधे होते हैं, या जो लोग दूसरों को हमेशा खुश रखने की कोशिश करते हैं, जो लोग बहुत नेचर लवर और सिंपथेटिक होते हैं, ज़्यादातर ऐसे लोगों को cancer होता है। ऐसा मैंने उस वीडियो में बताया था। तो मैं जानता था कि इसमें कुछ ना कुछ कमेंट ज़रूर आएगा, क्योंकि ये लोगों का व्यू या जो कमेंट था उसमें ये था कि क्या सीधे आदमियों को ही cancer होता है? जो आदमी बहुत सिंपथेटिक है, नेचर लेवल है, सामाजिक है, दूसरों को खुश रखता है, ऐसे लोगों को cancer होना चाहिए? फिर कुछ का कमेंट ऐसा आया कि बिगड़ जाओ cancer नहीं होगा। मेरे कहने का मतलब ये नहीं था दोस्तों। देखिए, ये नेचर का एक पार्ट था, ठीक है। अब एक बंदा है जो बहुत ज़्यादा शालीन है, सभ्य है, सिंपथेटिक है, दूसरों को प्यार देता है, दूसरों की इज्जत करता है, बदले में इसको क्या चाहिए? ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें बदले में उसको चाहिए ना, बिल्कुल चाहिए। मैंने उस वीडियो में ये भी बताया था कि he is very sensitive to what others say about him, यानी वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है कि लोगों के बीच में लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, लोगों के बीच में उसकी छवि क्या है, इसको लेके वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। अब ये दोनों को मिलाइए, इसे क्या चाहिए? अप्रिसिएशन चाहिए, लोग इसे अच्छा बोलें, लोग इसके बारे में अच्छा सोचें, समाज में अच्छा नाम हो, ये सारी चीज़ों के लिए ये एक जो अच्छे नेचर का बंच है वो इसमें होता है। जब इंसान ऐसा है तो बट ऑब्वियस है, ऐसे इंसान को हमेशा ये डर बना रहता है कि कहीं मेरा इंसल्ट ना हो जाए।
कहीं कोई मुझे ह्यूमिलिएट ना कर दे, बेइज्जत ना कर दे, इज्जत की बहुत परवाह रहती है उसे। कहीं ऐसा ना हो कि मुझे लज्जित होना पड़े या एम्बेरस फील होना पड़े। इन चीज़ों का उसे बहुत ज़्यादा डर रहता है दोस्तों। इसलिए वो लोगों से बड़े प्यार से बात करता है और बदले में यही चाहता है कि लोग भी उससे प्यार से ही बात करें। और वो रूडनेस यानी कटु वचन जो बोलते हैं ना, रूखा वचन, उसको बहुत चुभ जाती है। या किसी ने उसको धिक्कारा, तिरस्कृत किया, कड़वा बात बोला, तो उसे वो बातें बहुत लग जाती हैं। ये और भी दवाइयों में है, इसमें भी है। आगे मैं इसका आंसर और दूंगा। इन सब बातों से वो कभी नाराज़ हो जाता है, कभी दुखी हो जाता है। और इसका जो दुख है या नाराज़गी है, ये अपने अंदर ही रखता है, वो किसी को कहता नहीं। देखिए दोस्तों, अगर आपको चोट लगी है कहीं दिल पे या आहत हुआ है, अगर आप उसे बोल देंगे तो आप थोड़े हल्के हो जाते हैं। लेकिन उसको अंदर ही अंदर आप दबा के रखेंगे, किसी से शेयर नहीं करेंगे, तो उसका एडवर्स इफेक्ट आपके शरीर पे होता है। तो ये बंदा किसी से कहता नहीं, अंदर ही अंदर दबाए रहता है, दिनों तक, महीनों तक, सालों तक, भूलता नहीं उसे जल्दी। सो इसका जो दुख है ना, वो प्रोलॉन्ग होता है, काफ़ी काफ़ी दिनों का होता है। और दूसरी बात, ये बंदा ऐसा है कि समझो दुखी हुआ, रोने का दिल हुआ, तो आदमी अपनी भड़ास निकाल लेता है, रो देता है। पर ये रोता भी नहीं है, इतना अपने आप को कंट्रोल में रखता है, इतना अपने आप को आ, मतलब चाहता है कि मेरी बातें मुस्तक ही रहें। लेकिन नक्स वोमिका दूसरे ढंग से रिएक्ट करता है, वो एग्रेसिवली कभी रिएक्ट करता है, पर ये अपने अंदर ही अपने दुख को रखता है। दिल में दर्द है पर किसी को कहता नहीं, रोना चाहता है, दिल करता है कि मैं रोऊं, पर रोता नहीं है। वो नहीं चाहता कि लोग उस पर दया करें, या अगर वो दुखी है तो कोई जाए, समझो कोई गया उसे मनाने, तो वो पसंद नहीं करता, क्योंकि उसे दया, दूसरे मुझ पे दया करें ये पसंद नहीं है। So in that sense he dislike consolation, उसे कंसोलेशन पसंद नहीं है।
ठीक है दोस्तों, ये एक फैक्टर है। दूसरा फैक्टर है डोमिनेशन। अब देखिए इस तरह का स्वभाव है दोस्तों इसका। ऐसे बंदे को अगर उसका समझो कोई एम्प्लॉय है, किसी फर्म में काम कर रहा है या किसी फैक्ट्री में, कोई इंडस्ट्री में काम कर रहा है, उसका जो बॉस है वो डोमिनेटिंग नेचर का है, तो सोचिए उसको रोज़ कितना जिल्लत सहना पड़ता होगा। जो बंदा थोड़ी सी बात जिसको लग जाती है और उसका बॉस अगर डोमिनेटिंग है, बात बात पे उसको डोमिनेट करता है, तो उसको कितना चोट लगता होगा। पर प्रॉब्लम यही है कि वो डिस्क्लोज नहीं करता, वो शेयर नहीं करता अपनी चीज़ों को, झेलते रहता है, सहते रहता है, और न ही वो चाहता है कोई आके मनाए। या फिर एक छोटा बच्चा है जि, जिसका पिता गुस्से वाला है, ठीक है, वो अपने बच्चे को पनिश करता है, मारता है, तो ये भी एक फैक्टर है। ये बच्चे शांत होते हैं, बहुत सेंसिटिव होते हैं, बड़े नाजुक होते हैं, इनको नज़ाकत से रखना चाहिए। अगर इनका सुपीरियर कोई हार्ड मास्टर है तो बहुत तकलीफ होती है इन्हें। गॉट इट? और उसके बाद एक और फैक्टर है डिसअपॉइंटमेंट, डिसअपॉइंटमेंट ऑफ लव और what ever it may be. जब इनको अपने लव में उस तरह का प्यार नहीं मिलता या धोखा मिलता है तो ये दुखी हो जाते हैं, या कभी-कभी ये गुस्से में भी आ जाते हैं। सो ये सारे फैक्टर हैं जो एक कैंसरस पेशेंट है, कैंसरस नेचर का पेशेंट है। अच्छाई से cancer नहीं होता जी। अगर ऐसे बंदे की ज़िंदगी में ये सारी चीज़ें आ जाए तब cancer होता है। ठीक है, एम्बेरसमेंट यानी शर्मिंदा होना, अपमानित होना, ह्यूमिलिएट होना, डोमिनेट होना, एब्यूज़ होना, डिसअपॉइंटमेंट, ये सारी चीज़ें हैं जो उस बंदे में cancer को प्रवोक करती हैं, क्योंकि ये शेयर नहीं करता तो ये अंदर ही अंदर और बढ़ते रहता है।
सो, मेरे कहने का मतलब ये था कि मैंने एक पोर्ट्रेट बनाया था। कैंसरस जो पेशेंट होता है उसका एक पोर्ट्रेट था कि वो कितना सभ्य होता है, कितना सुशिक्षित होता है, कितना मदद करता है लोगों का, कितना सामाजिक होता है, कितना यील्डिंग होता है, कितना माइल्ड होता है, कितना सिंपथेटिक होता है, खूबसूरत होता है। पर इसके पीछे वजह क्या है? वजह यही है कि मुझे अपमानित मत करो, मुझे एम्बेरस मत करो, मुझे ह्यूमिलिएट मत करो, मुझे डिसअपॉइंटमेंट मत करो, क्योंकि ये करोगे तो मुझे बहुत दुख होगा। और चूंकि मैं अपना दुख किसी को बता नहीं पाता, मैं अंदर ही अंदर घुटता रहूँगा। जब इस मेंटालिटी के पेशेंट को इस तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं तब वो cancer की तरफ पहला कदम रखता है। फिर उसके बाद डिपेंड करता है उसकी इंटेंसिटी कितनी बढ़ती जा रही है, क्योंकि मैंने ये भी बताया था इसकी सहन शक्ति बहुत होती है। ये एक मेन मोटो था ये वीडियो बनाने का कि सिर्फ वो अकेला cancer का पोर्ट्रेट था वही वजह नहीं है, उसका मेन वजह ये है जो मैंने अभी आपको बताया। ठीक है दोस्तों, सो अगर मैं कोई कुछ वीडियो बनाता हूँ, आपको बताता हूँ कुछ, तो मेरा कोशिश यही रहता है कि वो चीज़ें बेसलेस ना हो, निराधार तो ना हो, कम से कम उसका कोई बेस हो, कोई आधार हो। ठीक है, वो वीडियो का भी आधार था, उसका एक कारण था क्यों कैंसरस ऐसे होते हैं। मैंने वजह बताया क्योंकि ये बड़े सेंसिटिव होते हैं। अब सेंसिटिव कहाँ कहाँ होते हैं ये भी बताया मैं। जब ये सारी चीज़ें इनमें घटित होती, हाँ एक चीज़ और, एक और सिचुएशन है जहाँ पे कैंसरस पेशेंट ट्रिगर हो सकता है cancer की तरफ, वो है ये कुछ बच्चे ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको छोटी उम्र में ही बहुत सारी जिम्मेदारियां आ जाती हैं। जैसे एक लड़का है, छोटी उम्र का है, उसके दो भाई हैं, माँ है, घरेलू औरत है माँ, और अचानक उसके पिताजी का देहांत हो गया, तो घर की सारी जिम्मेदारियां इस बंदे पे आ गई। ठीक है, अब ये बंदा घर को संभालने के लिए इतना पेन उठाता है, और बदले में क्या चाहिए उसे? मुझे ह्यूमिलिएट मत करो, मुझे एम्बेरस मत करो, मुझे डोमिनेट मत करो, मुझे डिसअपॉइंटमेंट मत करो, यही चाहिए। इतना पेन सहने के बाद भी अगर ये सारी चीज़ें उसको तकलीफ़ नहीं हुई समाज में तो उसे cancer की तरफ वो नहीं जाएगा। लेकिन बाद में ये चीज़ें हुई तो वो cancer की तरफ पहला कदम उसका होता है। सो, इंसान जैसा दिखता है दोस्तों, एक्चुअल में उसके पीछे भी उसका एक नेचर होता है। हम केस टेकिंग में जब भी कोई मरीज आता है तो पहले जो पहला पाँच दस मिनट का इंटरव्यू होता है उसमें हम जानने की कोशिश करते हैं कि जो वर्तमान स्थिति में जो पेशेंट बता रहा है प्रेजेंट में, वो उसका बेसिक रियल नेचर है या आर्टिफिशियल नेचर है। अगर रियल नेचर नहीं हुआ तो वो हमारे लिए इतना प्रॉब्लमेटिक नहीं होता, हम वो लिखते जाते हैं या उन चीज़ों को ऑब्जर्व करते हैं, कलेक्ट करते हैं एक अच्छी मेडिसिन देने के लिए। लेकिन अगर वो आर्टिफिशियल रहा तो हमें ट्रिकी क्वेश्चन पूछ के उसको निकालना पड़ता है। उसका अपना एक तरीका होता है दोस्तों केस टेकिंग का, उससे निकाला जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो मेरा ये वीडियो बनाने का मुद्दा यही था कि जो पहला वीडियो था उसी से लिंक करके इसको देखिए तो आपको उन चीज़ों का आंसर मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आई होप मेरी बातें क्लियर हो गई होंगी आपको। उसके बावजूद अगर कुछ क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिएगा दोस्तों। Thank you, धन्यवाद, थैंक्स अ लॉट।